pp 217 के उम्मीदवार zain qureshi जो कि शाह महमूद कुरैशी साहब के बेटे हैं, मौरूसी सियासत के बारे में बड़ी बात होती है, खान साहब किसके बारे में बात करते हैं?
मौरूसी सियासत तब होती अगर मेरा बाप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन होता और मुझे तहरीक इंसाफ का चेयरमैन लगा दिया गया होता। मैंने ये देखा है कि salman naeem साहब ने कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के अंदर बैठकर मीटिंग की, उसके अंदर सरकारी एहलकार मौजूद थे। मैंने उसकी वीडियो इलेक्शन कमीशन को दी, इलेक्शन कमीशन ने उनको चालीस हज़ार रुपये का फाइन करके रफा दफा कर दिया।
urdupoint की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।
जी, urdupoint के साथ Tanveer Nandla और मेरे साथ मौजूद हैं pp 217 के उम्मीदवार zain qureshi जो कि शाह महमूद कुरैशी साहब के बेटे हैं। शाह साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि मौरूसी सियासत के बारे में बड़ी बात होती है, खान साहब किसके बारे में बात करते हैं, तो आपसे बेहतर कोई कैंडिडेट इस हलके में नहीं था, आप क्या समझते हैं?
आप मुझे बताएं मौरूसी सियासत क्या होती है?
मौरूसी सियासत यही होती है कि एक सियासतदान का बेटा भी सियासतदान, एक, एक मिनिस्टर का बेटा भी मिनिस्टर।
हाँ, तो मौरूसी सियासत तब होती अगर मेरा बाप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन होता और मुझे तहरीक इंसाफ का चेयरमैन लगा दिया गया होता, या मेरा वालिद वाइस चेयरमैन होता तहरीक इंसाफ का, मुझे वाइस चेयरमैन लगा दिया गया होता। पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ने का हक हर पाकिस्तान के शहरी को है, हर शनाख्ती कार्ड वाला पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ सकता है। इसको मौरूसी सियासत नहीं कहते। डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनता है, वकील का बेटा वकील बनता है, तो सियासतदान का बेटा जो है वो सियासत में ही जाएगा। अब अगर एक हल्के की आवाम उसको मुंतखब करके वोट दे के असेंबली में भेजती है तो वो मौरूसियत के ज़िम्मे में नहीं आता। मौरूसियत सुन लो, मौरूसियत तब होती है कि मेरा बाप पार्टी का चेयरपर्सन हो, वो दवाई लेने भाग जाए लंदन और मुझे पार्टी का वाइस चेयरमैन बना दिया जाए और मेरे पीछे पूरी जमात लगा दी जाए। मौरूसी सियासत तब होती है कि मेरी वालदा जो हो वो पार्टी की चेयरपर्सन हो और मैं पर्ची लहरा के पार्टी का वाइस चेयरमैन, पार्टी का चेयरमैन बन जाऊं, उसको मौरूसी सियासत कहते हैं। जब मुझे एक जमात टिकट देती है इलेक्शन लड़ने का और मुझे उस हल्के के अवाम मुंतखब करती है बाकी कैंडिडेट्स के ख़िलाफ़, तो वो मौरूसी सियासत नहीं होती, वो अवामी सियासत होती है।
अपनी प्रिपरेशन के हवाले से बताएं कि आप क्या समझ रहे हैं कि इलेक्शन किस तरफ जा रहा है, धांधली की शिकायत भी मिल रही हैं, तो इसको आप कैसे टैकल करने का इरादा रखते हैं?
देखिए, जहाँ तक तो है अवाम का सवाल, तो अल्हम्दुलिल्लाह अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। अवाम ने फ़ैसला कर लिया है कि इस दफ़ा चोरों को और लुटेरों को वोट नहीं देना, इस दफ़ा हक का वोट देना है, इस दफ़ा हकीकी आज़ादी का वोट देना है और इस दफ़ा इमरान खान को वोट देना है और बल्ले को निशान लगाना है। अब जहाँ तक है प्रेपरेशन की बात, तो इस हलके की मैं बात कर सकता हूँ। इस हलके के अंदर हमने बिल्कुल देखा है, हर सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल होते देखा है। कमिश्नर के दफ्तर को मैंने मुस्लिम लीग नून का कैंप ऑफिस बनता देखा है। मैंने मुस्लिम लीग नून की क़यादत और पीपल्स पार्टी की क़यादत को उनके दफ्तरों को इस्तेमाल करता देखा है। मैंने ये देखा है कि salman naeem साहब ने कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के अंदर बैठकर मीटिंग की, उसके अंदर सरकारी अहलकार मौजूद थे। मैंने उसकी वीडियो और उसकी तस्वीरें इलेक्शन कमीशन को दी। इलेक्शन कमीशन ने जो कि एक डायरेक्ट वायलेशन है ज़ाब्ता अखलाक की, उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने उनको चालीस हज़ार रुपये का फ़ाइन करके रफा दफ़ा कर दिया। मैंने ये देखा कि इस हलके में रोज़ मेरी टीमें जाकर मेरे पब्लिसिटी करती हैं और टीएमओ के ट्रक आते हैं, उनको उतार के ले जाते हैं। salman naeem साहब के वहीं पर खड़े रहते हैं, हमारे उतर जाते हैं। इसी तरीके से ऐसे सौ और मसले हैं जिसमें हमने देखा है कि हुकूमती उम्मीदवार के साथ एक एक बहुत बड़ा जो लोकल इंतज़ामिया है उसकी फेवर जो है हुकूमती उम्मीदवार की तरफ है। लेकिन इलेक्शन अवाम का होता है, इलेक्शन वोट का होता है। जमहूरियत का हुसन ही ये है कि अवाम ने वोट देना है और सतारह तारीख को इंशाअल्लाह बल्ले के निशान पर मोहर लगा के pp 217 की अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ Imran Khan के नज़रे को जिताएगी।
अगर PTI की गवर्नमेंट बन जाती है पंजाब में तो आप क्या समझते हैं कि वज़ीर आला कौन होगा?
ये क़यादत के फ़ैसले हैं, क़यादत फ़ैसले करेगी। आपके इल्म में है, आ, हमारा मुस्लिम लीग काफ के साथ एक इल्हाक है, वो हमारे साथ हमारे एलाय हैं और हमने चौधरी परवेज़ इलाही साहब को उम्मीदवार नामज़द किया था पिछले इलेक्शन में। अब हालात बदल रहे हैं, बाईस तारीख को फिर कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया इलेक्शन, तो इस पर जो इमरान खान साहब फ़ैसला करेंगे वो सारी पार्टी सर खम तस्लीम करेगी।
अभी गवर्नमेंट नून की है और उनकी गवर्नमेंट में रहते हुए इलेक्शन हो रहे हैं, तो अगेन मेरा सवाल वही है कि टैकल करने का क्या मंसूबा है? अभी आप बता रहे हैं कि मशीनरी भी उनके अगेंस्ट है, कमिश्नर साहब भी उनकी फेवर में है, तो आपने मंसूबा क्या बनाया? मतलब कल को हमें ये तो सुनने को नहीं मिलेगा कि हमारे साथ धांधली हो गई थी, हम इस वजह से हार गए थे।
नहीं, अब सारे मंसूबे मैं आपको अभी बता दूं, लेकिन देखें असल चीज़ है पोलिंग डे। पोलिंग डे को मैनेज करना है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो है वो बहुत जोश में, आप देख सकते हैं उनका जोश और जज्बा आपके सामने है। हमारे पोलिंग एजेंट्स भी हमने जो है उनकी स्पेशल ट्रेनिंग की है, उनको बताया है कि अगर किसी किस्म की गड़बड़ हो उसको फ़ौरन आपने रिपोर्ट करना है। हमारा एहतजाज पुरअमन होगा, लेकिन हम इस हलके के अंदर किसी को किसी किस्म की धांधली करने की इजाज़त नहीं देंगे।
ठीक है, तो Zain Qureshi साहब हमारे साथ मौजूद थे जो कि pp 217 से इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। Tanveer Nandla, urdupoint से अल्लाह हाफिज़।